तो देखो सर्कल, तो I think circle का बेसिक प्रॉपर्टी सबको पता है, हाँ या ना? पता है? शुरुआत करता हूँ। अगर ये सर्कल है तो सर्कल का इस पार्ट को क्या बोलता है? सेंटर से यहाँ तक का बताओ,
रेडियस।
रेडियस। और ये पूरा लाइन को क्या बोलता है?
डायमीटर।
डायमीटर।
और डायमीटर is twice radius. तो ऑब्वियस बात है, लिखने का जरूरत नहीं है, ठीक है ना?
हाँ हाँ।
ठीक है, इसको हम हटा रहे हैं। अगर हम सर्कल में सर्कल का बाउंड्री से कोई भी दो पॉइंट को जोड़े, इस लाइन को क्या बोलता है?
कॉर्ड।
Very good, chord. तो शुरुआत यहीं से कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। अच्छे से पहले हम डायग्राम बनाता, तुम यही करना, हम फिर डायमीटर और रेडियस नहीं बताने वाला, ठीक है ना? डन ना?
ठीक है भैया।
हाँ, ये रहा मेरा सर्कल।
बनाना है क्या?
हाँ बनाओ, साथ साथ बनाते जाओ। अब देखो ध्यान से सुनना, हाँ, एक लाइन सर्कल को तीन तरीके से काट सकता है, पहले सुन लो। या तो बाहर से, या तो अंदर से, या तो जस्ट टच करके, हाँ या ना? कोई डाउट? ओके, जो बाहर से काट रहा है वो नॉर्मल लाइन है, उसमें कुछ खास नाम नहीं दिया है। पर जो सर्कल को दो पॉइंट में काट रहा है उसको बोलता है सेकेंट। इसको क्या बोलता है? सेकेंट। और जो सर्कल के एक पॉइंट में काटता है उसको क्या बोलता है? टेंजेंट। ठीक है, कोई डाउट? क्लियर?
हाँ।
तो लिखूं tangent definition, a line touching the circle या intersecting the circle at one point is called tangent. Good out? Clear? Number two, second क्या होगा देखो, a line intersecting the circle at this circle at two points is called secant. Good out, Krishna?
ठीक है ना?
हाँ।
ओके। और एक ऐसा लाइन जो सर्कल को जस्ट अंदर से दो पॉइंट में जोड़ रहा है, मतलब बाहर से नहीं आ रहा, जस्ट अंदर से, तो इसको बोलता है कॉर्ड। कोई प्रॉब्लम? That means chord का डेफिनेशन कुछ ऐसा दिखेगा, the line joining any two point on the circle, the line joining any two points on the circle is called chord. कोई डाउट? ठीक है, क्लियर? उतार लो इतना तक और देखो कोई डाउट है क्या। आगे बढ़े।
हाँ।
अब बताओ, ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को नाम दिया पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, यानी टेंजेंट जिस पॉइंट में बनाया जाता है उस पॉइंट का नाम क्या है? पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। यानी कि the intersecting point between the tangent and the circle is called point of contact. कोई डाउट? अच्छा, यहाँ पे नोट में लिखना, the diameter is the longest chord, because diameter भी सर्कल का दो पॉइंट को जोड़ के बनता है और वो सबसे बड़ा होता है। So the diameter is the longest chord, ठीक है ना? कोई डाउट? नंबर फोर में पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट देंगे तो point of contact, point of point मतलब PT dot, the intersecting point between the tangent and the circle is called point of contact. कोई डाउट यहाँ तक देख लो। डेफिनेशन रटना नहीं है, एग्जाम में डेफिनेशन पूछेगा नहीं, बट यस असर्शन रीजन या फिल इन the blanks का फॉर्म में कहीं दे सकता है, इसलिए डेफिनेशन समझ के रखना ताकि देखे तो समझ में आ जाए क्या बोल रहा है। कोई डाउट? ठीक है ना?
हाँ।
अच्छा ओके, लिख तो तब तक।
एक मिनट दीजिए भैया।
एक सर्कल में कितना पॉइंट्स होता है?
एक सर्कल में कितना पॉइंट्स होता है?
इनफाइनाइट।
अगर एक पॉइंट में एक टेंजेंट बन रहा है तो इनफाइनाइट पॉइंट में
इनफाइनाइट टेंजेंट बनेगा।
that means we can draw infinite tangent in the circle. कोई डाउट? तो ये हम लिख नहीं रहा, ये नॉर्मल बात हो गया। लिखना तो तुम लोग लिख सकते, लिख सकता नोट में। There are infinite, there can be drawn, लिख लो अपना लैंग्वेज में जो इनफाइनाइट टेंजेंट ड्रॉ कर सकता है। एक सर्कल में इनफाइनाइट टेंजेंट ड्रॉ कर सकता है, एक सर्कल में इनफाइनाइट टेंजेंट ड्रॉ कर सकता है, लिख लो, कोई डाउट? ठीक है, ओके।
ओके भैया।
अब दो, a tangent is a special case of secant, ये लिख दो ऐसे। हम ये इसलिए लिखवा रहा है because assertion reason में दे दे तो तुम लोग को कंफ्यूजन ना लगे। रिमार्क लिखो, a tangent is a special case of secant where its two endpoints coincide. Meaning हम बता रहा है, मीनिंग हम बता रहा है, देखो मीनिंग क्या बोल रहा है। मान लो ये सर्कल है, तेरा सेकंड दो पॉइंट में है, सेकंड दो पॉइंट में, दो पॉइंट, दो पॉइंट, दो पॉइंट, पर तुम जितना क्लोज लाते जाएगा, देखो जितना क्लोज आएगा उतना ही ये दो पॉइंट एक दूसरे के करीब आएगा ही नहीं आएगा, है ना? समझ रहा है? तुम जितना ही क्लोज बनाना चाहेगा, मान लो इस सर्कल है, तो जितना ही क्लोज बनाना चाहेगा ये दो पॉइंट एक दूसरे के करीब आएगा, और एक समय आएगा जब ये दो पॉइंट कोइंसाइड हो जाएगा और ये एक ऐसे टच करेगा सिर्फ, समझ रहा है? तो यानी कि अगर ये दो पॉइंट जो है करीब आते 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 कोइंसाइड हो जाता है तो वही टेंजेंट बन रहा है, कोई डाउट? समझ रहे हैं ना? ठीक है,
हाँ।
तो बस हो गया। And the tangent word comes from the Latin word tangere which means to touch, और इसको इंट्रोड्यूस किया था थॉमस फिनिके ने। ये यहाँ पे नोट किया हुआ देख लेना, रटना नहीं है, खाली एमसीक्यू पर्पस है, पूछा नहीं है आज तक बट फिर भी हम बता दिया। ये लैटिन वर्ड टेंजर से आया, इसका मतलब ये था टू टच, और डेनिश मैथमेटिशियन थॉमस फिनिके ने इसका इंट्रोडक्शन मतलब निकाला था ये वर्ड 1583 में। डन।
ओके,
हाँ भैया।
आगे बढ़े।
हाँ।
हम जब भी बनाया था तब दिखा था ना ये ये वाला पार्ट।
हाँ।
चलो नेक्स्ट लिखो, हेडिंग दे दो, how many tangents through a single point, through a point. अब ये तो पता चल गया एक सर्कल में इनफाइनाइट सर्कल है, ठीक है ना, इनफाइनाइट टेंजेंट्स है, बट अगर हम एक पॉइंट दे दे उस पॉइंट से कितना टेंजेंट बनेगा, है ना, ठीक है ना, ये क्वेश्चन वो है। तो यहाँ तीन केस बनेगा। पहला, अगर वो पॉइंट इनसाइड द सर्कल हो, दूसरा अगर वो पॉइंट ऑन द सर्कल हो, एंड तीसरा अगर वो पॉइंट सर्कल का बाहर हो। कोई प्रॉब्लम? अब सर्कल सर्कल का ऊपर हो तो देखो एक ही टेंजेंट बनेगा, हाँ या ना, because वो तो एक ही पॉइंट में टच करता है, कोई डाउट? ठीक है, कोई प्रॉब्लम?
नहीं।
ना।
बट वो पॉइंट बाहर हो तो देखो ऐसे बना सकते हैं हम लोग दो, यानी कि एक्सटर्नल पॉइंट, इसको बोलता है एक्सटर्नल पॉइंट। तो एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट बना सकते हैं, ठीक है ना। देखो सर्कल को टच कर रहा है, बट क्या अंदर से कोई भी तुम बना सकेगा जो सर्कल को टच करे? क्या ऐसा पॉसिबल है?
नहीं।
तो इनसाइड द सर्कल वाला पॉइंट हो गया तो zero tangent, on the circle one tangent, and बाहर होने से टू टेंजेंट। तो देखो अगर क्वेश्चन में मेंशन रहता है जब पॉइंट इनसाइड है, ऑन द सर्कल है या बाहर है तो अलग बात है। अगर सीधा ये पूछता है how many tangents through a point, तब आंसर होगा मैक्सिमम टू, कि वो पॉइंट कहाँ है वो नहीं बोला है, तो वो पॉइंट अंदर भी हो सकता है, ऊपर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है, इसलिए मैक्सिमम टू, मतलब जीरो भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, कोई डाउट? तो इस क्वेश्चन का आंसर तो मैक्सिमम टू है। और अगर क्वेश्चन बोल देता है जो वो पॉइंट एक्सटर्नल है, वो पॉइंट इंटरनल है मतलब अंदर, या वो पॉइंट ऑन द सर्कल है। अगर इंटरनल पॉइंट हुआ तो zero tangent, on the circle हुआ तो वन टेंजेंट, एक्सटर्नल पॉइंट हुआ तो टू टेंजेंट, कोई डाउट? क्लियर?
हाँ।
तो ये ऐसे ही बना के रख लो, खत्म। और ऐसा कुछ मेंशन नहीं करता तो मैक्सिमम टू, तो वो फर्क है क्वेश्चन में, याद रखना, इसीलिए। डन, ठीक है।
हाँ भैया।
एंड फाइनल कॉन्सेप्ट, ये ये कॉन्सेप्ट लिखना नहीं है, खाली समझने का, लिखना मत, ठीक है। मान लो ये एक दीवार है, ठीक है ना। अब खुशल यहाँ पे आ गया, वो देखा उसका हाफ ईयरली एग्जाम खराब, बहुत दुख में एकदम, क्या किया जाए। तो फ्रस्ट्रेशन के मारे वो अपना सर पटकना चाहता है दीवार पे जाके। पर सिंस फ्रस्ट्रेशन के मारे वो पागल हो गया है, तो पहले वो देखना चाहता है कि उसका दीवार से डिस्टेंस कितना हुआ है। तो बताओ तो दीवार से जब डिस्टेंस बोलेगा कौन सा लाइन के अलोंग मेजर करेगा? रेड लाइन के अलोंग, ये ब्लू लाइन के अलोंग, या ऑरेंज लाइन के अलोंग, या ये ब्लैक लाइन के अलोंग? बताओ। One two three four five.
blue.
क्यों?
सीधा सिर पर मारेगा ना।
शॉर्टेस्ट डिस्टेंस।
शॉर्टेस्ट है। और ऑब्वियस बात है ये ब्लू भी तभी जब ये 90 डिग्री हो। अगर 90 डिग्री नहीं है तो तुम वो डिस्टेंस दिखेगा जो एकदम सीधा परपेंडिकुलर जा रहा हो, हाँ या ना?
हाँ।
हाँ।
यानी कि तुम कोशिश करेगा कि एकदम स्ट्रेट तुमसे जो परपेंडिकुलर बना रहा हो, कोई डाउट?
हम्म।
तुम यहाँ खड़ा है और अब दीवार यहाँ से शुरू के यहाँ है, ठीक है ना। अब कौन सा होगा बताना,
ब्लू।
अभी कौन सा लाइन के अलोंग होगा?
अभी भी ब्लू।
ब्लू के अलोंग ही होगा। अल्टीमेटली हम लोग दोनों केस में अगर तुम ऑब्जर्व करेगा, हम लोग का पहला क्राइटेरिया होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। हम जिस चीज को भी देखना चाहता है वो चीज से मेरा सबसे नजदीकी डिस्टेंस, वही डिस्टेंस के अलोंग हम मेजर करेगा, हाँ या ना?
हाँ।
बस फर्क क्या हो गया जी, इस केस में वो परपेंडिकुलर बन गया है ना।
हाँ।
तो इस केस को हम लोग एक बार हटाता है और हम बोलता है अगर ये केस लेता है तो हम ये बोल सकते हैं जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है वो हमेशा परपेंडिकुलर होता है, कोई डाउट?
नहीं।
बस इसी कॉन्सेप्ट को यूज करेगा, ठीक है। प्राची दिया केसर,
हाँ भैया।
हाँ।
तो याद रखना जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो परपेंडिकुलर ही है। ये क्लियर है ना कॉन्सेप्ट? निशु ठीक है ना, कृष्णा ओके?
हाँ।
अब आओ जो मेरा सर्कल का पहला थ्योरम, थ्योरम 10.1 देख लेना, किसी तुम लोग का नया बुक है तो थ्योरम 9.1 हो सकता है, I don't know. नहीं 9.1 क्यों होगा, 10.1 ही तो होगा, ठीक ही है। तो थ्योरम का स्टेटमेंट लिखो, क्या बोला देखो, अच्छा स्टेटमेंट से पहले हम ये रफली यहाँ सॉल्व करना चाहता है एक्सरसाइज में, देखो हाँ। एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन क्या है? How many tangents can a circle have? Answer क्या होगा?
मैक्सिमम टू।
एक सर्कल के पास एक पॉइंट से नहीं पूछ रहा है।
अच्छा सॉरी सॉरी।
इस tangent to a circle intersect in it one point, जो दो पॉइंट में इंटरसेक्ट करता है उसको क्या बोलता है? Second.
Second.
इस circle can have dash parallel tangent, meaning देखो अगर एक टेंजेंट यहाँ पे है तो इसका पैरेलल टेंजेंट इसका ऊपर ही होगा ना, और कहीं होगा?
नहीं।
तो कितना टेंजेंट हुआ? Two parallel tangent.
दो।
The common, वो भी एटमोस्ट, ठीक है ना। The common point of tangent to a circle and the circle is called point of contact. वही डेफिनेशन आ गया। कॉमन पॉइंट बोल दिया, हम इंटरसेक्टिंग पॉइंट बोला, मीनिंग सेम है, ठीक है ना, ठीक है ना, कोई डाउट? क्लियर?
हाँ भाई।
उतारना नहीं है, मैंने बुक में ही कर लो ये। नंबर फोर क्या बोला है? एक सर्कल बनाओ, टू लाइंस बनाओ पैरेलल टू गिवन लाइन। मान लो ये गिवन लाइन है, ठीक है ना। अब दो लाइन बनाना है, एक लाइन टेंजेंट है, एक लाइन सेकेंड है। ये लो सेकंड टेंजेंट ये बना दिया हम जो इससे पैरेलल है, सेकंड ये बना दिया जो इससे पैरेलल है। बताओ खत्म, कोई डाउट? ये जो एल है ये गिवन लाइन है, ये टेंजेंट और ये सेकंड है जो एल से पैरेलल है, वही बोला है, कोई डाउट? खत्म,
हाँ भैया।
ठीक है। पाइथागोरस ट्रिपलेट लिखाया था हम, याद है? वो दो तीन बार नजर फेर लेना, काम आने वाला है सर्कल में भी, बहुत काम आएगा। नंबर थ्री बाद में करवाता है, पहले थ्योरम करता है, पर डोंट वरी ये बुक में ही कर लेना, मतलब अलग से उतारने का जरूरत नहीं है, एमसीक्यू है ना, हो जाएगा। अब ये आओ, इसको लिखाने का दो तरीका बताएगा, तुमको जो पसंद है लिख लेना। पहले क्वेश्चन पढ़ो, क्या बोला है? The tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through point of contact. पहले स्टेटमेंट लिख लो, तुम लोग उतारो, हम नहीं उतारेगा। ये स्टेटमेंट उतारो, ये स्टेटमेंट उतारो, थ्योरम 10.1 लिखो और ये उतारो। The tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. ये थ्योरम याद होना चाहिए स्टेटमेंट के साथ, क्योंकि जहां भी यूज करेगा हम लोग ये थ्योरम लिखेगा, मैंडेटरी ये लिखना। उतार लिया ये स्टेटमेंट, उतार लिया।
हाँ।
अब देखो पहले डायग्राम बनाता है। ये सर्कल है और मान लो सर्कल में यहाँ इस पॉइंट में क्या है, कभी बनेगा नहीं क्या हम कहते हैं? टेंजेंट है, कोई प्रॉब्लम? देखो एक्स वाई, ए भी नाम देता ज़्यादा बेहतर है, ए बी, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को हम नाम दे रहे हैं पी, सेंटर का नाम दे रहे हैं हम ओ, कोई प्रॉब्लम? तो अब वैसा बात है, जब ओपी को जोड़ेगा क्या, <coughs> जब ओपी को जोड़ेगा, हाँ
भैया ये बनाना है क्या?
हाँ हाँ बनाना, जब ओपी को जोड़ेगा क्या ओपी रेडियस बनेगा? क्या ओपी रेडियस होगा? है ना?
हाँ।
तो OP is the radius, AB is the tangent. और अभी हम जो कॉन्सेप्ट समझाया है वैसा नहीं है, ये स्ट्रेट लाइन है, ये ए बी टेंजेंट है, और कॉन्सेप्ट वही होने वाला है। हम लोग को दिखाना चाहिए रेडियस परपेंडिकुलर टू टेंजेंट। अगर तुमको याद है यही कॉन्सेप्ट हम लोग रे डायग्राम में यूज किया था, हम बताया था वहाँ पे कि सेंटर से जब भी कोई लाइन बनता है रेडियस टेंजेंट तक, तो वो हमेशा टेंजेंट से परपेंडिकुलर है, यानी कि radius is always perpendicular to tangent, हमको ये दिखाना है। कोई डाउट? ठीक है ना?
ठीक है।
पक्का?
हाँ भैया।
मुझे खाना बनाना नहीं आता, पर मुझे बनाना खाना आता है। कुछ मीनिंग नहीं है, बस वही बक दिया हूँ, रील में देखा था। सॉल्यूशन, तो सिंस ये ज्योमेट्री है तो पहले हमको लिखना पड़ेगा ए बी ओ पी क्या है, तो लिखो लेट, सेम कहानी है लिखने का तरीका, हर जगह सेम फॉर्मेट रखना, बदलना नहीं है। Let A B be the tangent to the circle with centre O, एकदम ये जुड़ा हुआ है to the circle with centre O, at point of contact P. कोई प्रॉब्लम? टू प्रूफ, क्या प्रूफ करना है? तो O P perpendicular to A B, check करो, हम गिवन भी लिख लिया और टू प्रूफ भी लिख चुका, कोई डाउट? ठीक है, उतार लो इतना पहले फटाफट।
ठीक है।
ये थ्योरम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है, सेबा में चार मार्क में आता है, सीबीएसई में दो मार्क में भी आ सकता है, तीन मार्क में भी आ सकता है। ठीक है, ये थ्योरम इंपॉर्टेंट है, दोनों थ्योरम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है, किसी ना किसी सेट में मिलेगा तुमको।
Let AB be the tangent to the circle with center O at point of contact P. कोई प्रॉब्लम किसी को? लिख लिया, कोई डाउट? फिर हम बोल देते OP perpendicular to AB है, कोई डाउट? ठीक है,
हाँ भैया।
अब देखो हम लोग को दिखाना है जो ओपी परपेंडिकुलर, ठीक है, डन, प्रूफ। अरे यार पहले हम समझा देता क्या है, फिर लिखने का तरीका देखेगा। आओ डायग्राम में हम मानता लेट कुछ भी नाम देता, चलो क्यू नाम देता है, let Q be any point on A B, मान सकता है? और ऑब्वियस बात है क्या इसको जोड़ सकता है ऐसे? ये मेरा आएगा कंस्ट्रक्शन में, कोई डाउट? हाँ या ना?
हाँ।
अब देखो क्या बाय ऑब्जर्वेशन ये पता चल रहा है कि ओ क्यू ओ पी से बड़ा है, क्या बाय ऑब्जर्वेशन पता चल रहा है?
हाँ। हम्म।
हाँ।
ठीक है प्राची कुशल,
हाँ भैया।
ऑब्वियस बात है क्योंकि अगर इसको हम आर नाम दे देता है तो ये ओ आर भी आर है, तो आर प्लस समथिंग हो रहा है ना ओ क्यू के लिए, तो मतलब ओ क्यू रेडियस से बड़ा है, ठीक है ना। But since Q be any point बोला है तो ये क्यू कहीं भी हो सकता था ना, हाँ या ना?
हाँ।
और ये कहीं भी रहो, क्या ये हमेशा रेडियस से बड़ा होगा? Except the point P, because P में वो रेडियस के बराबर हो रहा है, हाँ या ना?
हाँ।
हम्म।
इस पॉइंट को छोड़ के ये क्यू कहीं भी हो, क्या वो ओ क्यू हमेशा रेडियस से बड़ा होगा?
हाँ होगा।
यानी ओपी से बड़ा होगा। अगर ए बी लाइन में सारा पॉइंट ओपी से बड़ा ही है तो ओपी सबसे छोटा नहीं हुआ?
हाँ।
अगर ओपी सबसे छो-, ओपी सबसे छोटा हुआ है तो OP is the shortest distance. और अभी थोड़ा देर पहले बोला था हम, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होता है? परपेंडिकुलर।
परपेंडिकुलर।
हो गया प्रूफ। समझा क्या किया?
समझ गया।
तो ये लॉजिक था इसमें और कुछ नहीं था। अब इसको लिखने का तरीका, इसको करने का दो तरीका है, एक जो बुक में दिया हुआ है और एक जो हम बताएगा। इसका कैमरा प्रॉब्लम दे रहा है क्या मेरा? तो पहले नाम दे दो, लेट कंस्ट्रक्शन लिखेगा, इसको हटा दो, कंस्ट्रक्शन लिखो, let Q be any, let Q be any arbitrary point on the line AB. Construction, Let Q be any arbitrary point on AB and joined OQ, ठीक है ना, to intersect the circle at R, to intersect the circle at R. So therefore पता ही चल रहा है जो OP equal to OR radii. कोई प्रॉब्लम? डन है ना? Now clearly OQ equal to, ये देखना OR plus QR, क्या हम ये लिख सकता है? चेक करो अकॉर्डिंग टू डायग्राम, डायग्राम के हिसाब से क्या हम OQ equal to QR plus OR लिख सकता है? आर कैपिटल होगा, चेक करो, लिख सकता है है ना? हेलो,
हाँ।
लिख सकता है ना?
लिख सकता है।
OR का जगह OP से रिप्लेस कर दिया, और since OQ OP QR तीनों पॉजिटिव है तो ऑब्वियस सा बात है OQ किससे बड़ा हो गया? OP से बड़ा हो गया। Since Q is arbitrary, since Q is arbitrary, ये लोग कैसे दिखा? हाँ। अच्छा, ये Q be any point on the on AB except P, bracket में लिखना ये except P, except P, P नहीं हो सकता, ठीक है ना, except P. Since Q is arbitrary, so OP is the shortest of all the distances from the center to the line AB. कोई डाउट? O से लेके AB तक जितना भी डिस्टेंस है उसमें से OP क्या है? सबसे शॉर्टेस्ट है। कोई डाउट?
So therefore OP perpendicular to AB खत्म। चेक करो। सही है लिखने का तरीका? ठीक है?
भैया एक बार डायग्राम दिखाओ ना।
हाँ? देख लो।
आप वो आर किसको लिया था?
वो ओ क्यू ज्वाइन करते से देखो सर्कल में इंटरसेक्ट करना।
अच्छा ठीक है ठीक है सर।
कोई डाउट डन क्या ये उतार लिया?
उतार लिया।
यहाँ पे आ जाओ, यहाँ क्या लिखा देखो, यहाँ लॉजिक क्या दिया है। यहाँ पे ये लोग आर वाला कॉन्सेप्ट नहीं लाया, ठीक है ना? तो कंस्ट्रक्शन में सिर्फ़ लिखेगा जो ओ क्यू ज्वाइन उसके बाद कुछ नहीं लिखने वाला, ठीक है ना? O P equal to O R कुछ नहीं लिखने वाला डन इसका कंस्ट्रक्शन में सिर्फ़ ओ क्यू तक आएगा। फिर प्रूफ में क्या लॉजिक दिया देखो हाँ। The point Q must lie outside the circle ये क्यू सर्कल का बाहर ही होगा। क्यू अगर क्यू सर्कल का अंदर होता तो ये एक्स वाई कुछ ऐसा बनता है, नहीं बनता? बनता? एक्स वाई कुछ ऐसा बनता जो पी से भी पास कर रहा है। हाँ या ना?
हाँ।
और क्यू से भी पास कर रहा है because Q तो एक्स वाई में है, यहाँ पे एक्स वाई नाम दे दिया, हम ए बी नाम दिया। चलो मैं ए बी बोल देता हूँ। तो क्या ये सेकंड नहीं बन जाता? अगर क्यू सर्कल का अंदर होता है तो ये क्या बन जाता? सेकंड बनता है, नहीं बनता?
बनता।
पर ये तो सेकंड है नहीं, ये टेंजेंट है।
बनता।
तो ऑब्वियस बात है क्यू सर्कल का बाहर है, और क्यू सर्कल का बाहर है मतलब ओ क्यू रेडियस से बड़ा है। रेडियस से बड़ा मतलब ओ पी से बड़ा है। कोई डाउट
नहीं।
पर हम श्योर है तुम भी इतना लिखने का तामझाम करना पसंद नहीं करेगा। अगर करता है तो ये बुक में आंसर है, ये लिख लेना। तुम्हारा चॉइस है वो। बाकी आगे का कहानी तुम जो कॉपी में लिखा है वही है। मैंने O Q greater than O P proof करने के लिए एक तरीका हम बताया, दूसरा तरीका बुक में है। डन
नहीं भैया।
बुक वाला तरीका में आर का इस्तेमाल नहीं करना, ना ही कंस्ट्रक्शन में मेंशन करना है। डन कोई डाउट
नहीं।
उतार लिया सब?
हाँ।
आगे बढ़े।
हाँ।
Theorem ten point two heading दे दो। अच्छा हो गया, चलो, वो अब ये ये नंबर थ्री में आ जाओ। क्या बोला देखो हाँ। अच्छे से सुनना, क्या बोला? एक tangent P Q at a point P of a circle तो ये सर्कल और ये पी पॉइंट पी में टेंजेंट है मतलब पी सर्कल में, और देखो ये पी क्यू कोई प्रॉब्लम दिख रहा है?
हाँ।
हाँ।
सेंटर ओ है, इसका रेडियस फाइव है। So that O Q twelve centimetre O Q twelve दे दिया।
ओपी निकालना है। हमको मालूम है twelve thirteen five Pythagoras triplet होता है, पर thirteen is the longest side होना पड़ेगा, पर यहाँ लॉन्गेस्ट साइड ही ट्वेल्व है, ठीक है ना? तो पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, नाम लो, क्या लिखेगा?
हाँ।
Hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, मतलब twelve square is equal to perpendicular का जगह five square plus base square, one forty four equal to twenty five plus b square, तो one one nine equal to b square. So b क्या आएगा? रूट ओवर वन वन नाइन, मतलब length of P Q is one root over one one nine. कोई डाउट?
नहीं।
तो ये नॉर्मल पाइथागोरस थ्योरम है, इसमें कुछ नया नहीं है। अब हम पाइथागोरस थ्योरम क्यों लगा पाया है? क्योंकि अकॉर्डिंग टू थ्योरम क्या ये 90 डिग्री हुआ या नहीं हुआ?
हुआ।
तो पहले ये मेंशन करना जो OP perpendicular to QP, इसी वजह से तुम पाइथागोरस लगा पा रहे हैं। हम लोग सम्स करेगा ऐसा, सेकंड एक्सरसाइज में मिल जाएगा, इसलिए हम यहाँ पे अवॉइड कर रहे हैं। सिमिलर सम सेकंड एक्सरसाइज में है, लिखने का तरीका वहाँ मिल जाएगा। कोई डाउट? ठीक है ना? आगे बढ़े,
हाँ।
हम्म।
उतारो ये theorem, theorem 10.2। The length of the tangents drawn from an external point to a circle are equal. लिखो ये पहले। The length of the tangent drawn from an external point to a circle are equal. Statement लिखते हैं हमको बोलना।
हो गया। हो गया।
हम्म, देखो वही कहानी, इस बार एक्सटर्नल पॉइंट बोला तो पहले एक सर्कल बनाओ और ये रहा एक्सटर्नल पॉइंट टी, तो यहाँ से दो ही टेंजेंट बनेगा, एक ये और एक। तो सपोज ये टी पी है, ये टी क्यू है, कोई प्रॉब्लम? और सेंटर ओ। तो वही लिखा हम let T P and T Q are two tangents drawn from an external point T to a circle with center O. कोई डाउट?
क्लियर? ठीक है ना, आगे बढ़े।
हाँ।
टू प्रूफ, क्या प्रूफ करने दिया है? The length of the tangents are equal. यहाँ पे टेंजेंट्स क्या है, टीपी और टीक्यू, तो TP equal to TQ, कोई प्रॉब्लम? तो ये भी बहुत जगह यूज होगा, याद रखना। जब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से एक्सटर्नल पॉइंट तक का टेंजेंट्स का लेंथ इक्वल होता है, इसका मतलब ये नहीं है T A B, so T A not equal to T B, ये नहीं है, याद रखना। ये कितना लंबा होगा हमको क्या पता, हमको इतना मतलब है लेंथ ऑफ द टेंजेंट मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट और इस एक्सटर्नल पॉइंट का बीच का डिस्टेंस, ठीक है ना। Okay, length of the tangent से मतलब है इस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट और इस एक्सटर्नल पॉइंट का बीच का डिस्टेंस, कोई प्रॉब्लम? सो ये दो इक्वल होगा हमेशा। डन, कोई डाउट?
हाँ। नहीं।
कंस्ट्रक्शन में लोग OP, OQ and OT join करेगा, लिखो join OP, OQ and OT, construction अब प्रूफ। तो ये ऑब्वियस बात है, अगर हम ये दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट दिखा देता है, क्या ये दो साइड इक्वल नहीं होगा? अगर हम दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट दिखा देता है तो ऑब्वियस बात है कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होगा, इक्वल होगा।
इक्वल होगा हाँ।
बस कॉन्ग्रुएंट दिखाना तो ले लेता है एक सेकंड ना, पहले हम ये 90 डिग्री प्रूफ कर देते हैं ये दो। We know क्या लिखे बताओ थ्योरम।
Shortest distance is perpendicular.
अरे Theorem, theorem लिखा था ना, थ्योरम क्या था?
अच्छा लेंथ ऑफ अ टेंजेंट वाला।
10.1 theorem. The tangent
At any point.
At any point of a circle
is perpendicular to the,
radius through point of contact.
हाँ ठीक है, तो we know tangent of a circle at point of contact is perpendicular to the radius. खत्म।
to its radius. कोई डाउट? सो देयरफॉर हम क्या बोल सकते हैं? OP perpendicular to TP and OQ perpendicular to TQ। ये हमेशा दिखाना जरूरी होगा, ये लिखना है, ऐसे स्टेटमेंट लिखो और यहाँ लिख लो। बाई चांस तुम ऊपर में स्टेटमेंट लिखना भूल जाता तो ब्रैकेट में लिख देना the tangent of the circle is perpendicular to the radius, to its radius. Done? कोई डाउट? अब दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट दिखाता है, in triangle OPT and triangle OQT। पहला बताओ दोनों ट्रायंगल में क्या क्या इक्वल है? ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल में क्या क्या इक्वल है बताओ।
हम्म,
हमको तो सबसे पहले ये दिख रहा है, क्या OT equal to OT नहीं है? कॉमन साइड है ना, कॉन्ग्रुएंसी दिखाना आता है ना, नाइन में मिला था। हेलो,
हाँ।
याद है ना, तीन एंगल तीन साइड या कोई भी चीज तीन दिखाना पड़ता है इक्वल, side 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 rule, angle side angle rule, angle angle side rule, R H S rule, side angle side rule, ये चार रूल था, ठीक है ना।
हाँ हाँ ऐसे।
तो एक तो दोनों ट्रायंगल में ओटी कॉमन है तो हो गया ना ओटी इक्वल टू ओटी। दूसरा क्या इक्वल है बताओ?
यार 90 degree angle.
Very good, angle O P T equal to angle O Q T equal to 90 degree लिख देता बेहतर है। और इक्वल टू 90 नहीं लिखेगा तो ब्रैकेट में लिखना 90 डिग्री एंगल कोई एक, अगर ये लिख रहा है तो ये लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तीसरा क्या इक्वल है? क्या ओ नहीं यार, कहाँ कॉमन है?
एंगल टी कॉमन होगा क्या?
क्या ओपी और ओ क्यू इक्वल नहीं है रेडियस ऑफ सर्कल?
अच्छा हाँ हाँ। सॉरी।
तो OP equal to O Q, bracket में क्या लिखेगा? रेडियाई। कोई डाउट? तो तुम देखो क्या क्या दिखाया हम, एक एंगल एक साइड, अब एक एंगल एक साइड आया तो लॉजिकली साइड एंगल साइड बनता है ना, पर साइड एंगल साइड के लिए वो साइड पीटी होना पड़ेगा, पर क्या वो साइड पीटी लिया है? नहीं लिया ना, हम क्या लिया? हाइपोटेनस लिया है। तो जब भी 90 डिग्री के साथ हाइपोटेनस का इस्तेमाल होता है तो वो रूल बनता है R H S, right angle hypotenuse side. तो आर एच एस तभी होता है जब 90 डिग्री के साथ तुम हाइपोटेनस का यूज किया है। क्या हम 90 डिग्री के साथ यहाँ पे हाइपोटेनस का इस्तेमाल किया है दिखाने के लिए, है ना? ओटी तो यूज किया है,
हाँ। हाँ हाँ।
देखो ये हाइपोटेनस, ये राइट एंगल और ये एक साइड, तो आर एच एस।
तो ये यार 90 डिग्री होना doesn't mean side R H S है। 90 डिग्री अगर यूज हो रहा है तो साथ साथ उसका हाइपोटेनस भी यूज होना पड़ेगा, तभी आर एच एस है। अदरवाइज साइड एंगल साइड भी हो सकता है, एंगल एंगल साइड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। डन। तो चलिए करते करते याद ही हो जाएगा इसमें आर एच एस है। तो therefore by R H S rule triangle O P T congruent to triangle OQT. So therefore TP equal to TQ bracket में क्या लिखेगा?
C P C T.
कुछ याद आ रहा है पुराना दिन? हाँ, ये हैंड्स प्रूफ खत्म। चार मार्क का क्वेश्चन है, देखा जाए तो चार मार्क के लायक नहीं है। क्या करना है, सिर्फ दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट ही तो दिखाना है, ठीक है।
ठीक है।
चलो यहाँ से कोरोलरी मिलेगा, हम बताते क्या। ये उतार लिया, ये उतार लिया।
हाँ।
अभी देखो यहाँ से कोरोलरी क्या मिलेगा, सिंस ये तो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो हम बोल सकते हैं ये एंगल और ये एंगल भी इक्वल है, है ना, बोल सकता है। तो नोट कर लो यहीं पे, इसी, इसी का नीचे note, O T is the, ये यूज कर सकता है कहीं भी, बहुत काम आएगा, angle bisector of angle P T Q, कोई डाउट? ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये भी बोल सकते हो, angle P O T equal to angle Q O T, यानी कि O T also bisect the centre वाला एंगल, कोई डाउट? ओ टी सेंटर वाला एंगल को भी बाइसेक्ट करता है, यानी कि ये दो एंगल भी इक्वल है, कोई डाउट? क्लियर? ध्यान रहेगा।
हाँ।
तुम ऐसे भी ध्यान रख सकता है, अगर एक ट्रायंगल आइसोसेलेस होता है तो ये जो हम लोग बनाता है ये एंगल बाइसेक्टर ही बनाता है, कोई डाउट? और ये 90 डिग्री होता है, ठीक है। धीरे धीरे मिल जाएगा, पता चल जाएगा धीरे धीरे। तो ये छोटा छोटा ही चीज़ चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। छोटा छोटा चीज़ पता है एग्जाम फाड़ के रख देगा तुम्हें। अब इससे ये जो हम बताया इससे रिलेटेड एक अच्छा क्वेश्चन आता है सीधा फाइव मार्क्स में, वो हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन करवाएगा, क्योंकि कोर्स खत्म होता है हमको एक्स्ट्रा क्वेश्चन ही करवाना मैथ्स में पूरा स्पीड से। कोई डाउट?
आज रात को ट्रिगोनोमेट्री लेके बैठना और हमको जेरोक्स निकाल के रखना, पहले बोला हम मार्क करवा देगा कौन कौन सा करना है। उतार लिया, नोट लिख लिया,
हाँ।
किसी को कोई डाउट? एग्जाम्पल वन देखो, सर्कल में सारा क्वेश्चन इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अच्छा, आपको कोसेंट्रिक सर्कल का मीनिंग पता है, हाँ या ना? क्या कोसेंट्रिक सर्कल का मीनिंग पता है?
नहीं।
ठीक है, बता देता हूँ, चलो इससे पहले एक नोट लिख लो और एक नोट क्लास नाइन, क्लास नाइन में मिला था, याद है? Perpendicular from the centre to the chord always bisects the chord, और वाइस वर्सा भी ट्रू होता है। मतलब अगर ये सर्कल है, ये कॉर्ड है, तो सेंटर से जो भी तुम परपेंडिकुलर बनाएगा वो हमेशा इसको बाइसेक्ट करेगा। याद है ये या नहीं है? नहीं होगा शायद, है ना। तो ये थ्योरम क्लास नाइन में मिला था सर्कल में, जैसे सेंटर से तुम कोई परपेंडिकुलर का बनाता है तो वो कॉर्ड को हमेशा बाइसेक्ट करता ही है, कोई डाउट? और वाइस वर्सा भी ट्रू होता है, अगर कॉर्ड बाइसेक्ट हो रहा है सेंटर का किसी लाइन से तो वो परपेंडिकुलर होगा, वाइस वर्सा भी ट्रू है, ठीक है,
हाँ।
कोई डाउट?
नहीं।
ती, तीन पॉइंट जितना स्पेस छोड़ो, क्या पता और भी कहीं यूज हो तो हम बता देगा, ऐड करवा देगा। तीन पॉइंट जितना स्पेस छोड़ो, एक दो तीन, ठीक है। इसका डायग्राम बनाना है तो साइड में बना दो, ये दो इक्वल है, ये नाइन्टी डिग्री है, यही डायग्राम है और कुछ नहीं। ये कॉर्ड ए बी, ये ओ, ठीक है, उतार लिया।
ठीक है। हाँ।
आओ एग्जाम्पल वन, कोसेंट्रिक, कोसेंट्रिक, को मतलब कॉमन, सेंट्रिक मतलब सेंटर, मतलब circle with common centre, circles with common centre, यानी कि एक से ज्यादा सर्कल है विथ सेम सेंटर। कोई प्रॉब्लम? दो डाउट? कोई डाउट?
तो एक से ज्यादा सर्कल विथ सेम सेंटर, ठीक है ना।
हाँ।
अब हमको प्रूफ क्या करने दिया, क्या बोला देखो, हाँ, prove that in two concentric circle the chord of the larger circle which touches the smaller circle. तुम देखो बड़ा सर्कल का जो कॉर्ड है क्या उसको छोटा सर्कल में टच करवाया है, ठीक है ना, और बड़ा सर्कल का कॉर्ड यानी कि छोटा सर्कल का टेंजेंट बन गया। कोई डाउट? क्लियर? क्वेश्चन में भी बोला था जब बड़ा सर्कल का कॉर्ड बनाओ जो छोटा सर्कल को टच करे, इनडायरेक्टली बोल रहा है बड़ा सर्कल का कॉर्ड छोटा सर्कल का टेंजेंट है, खत्म, ठीक है।
हाँ खत्म। हाँ।
अब बोल रहा है जो जिस पॉइंट में टच कर रहा है मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, वहाँ बाइसेक्ट हो जाता है, मतलब हमको दिखाना है AP equal to PB। देखो is bisected at the point of contact, ठीक है ना। तो पहले बड़ा सर्कल को भूल जाओ, सिंस सिंस छोटा सर्कल के लिए टेंजेंट है तो क्या ये 90 डिग्री होगा?
हाँ।
अब छोटा सर्कल को भूल जाओ, तो बड़ा सर्कल के लिए सेंटर से जो परपेंडिकुलर बन रहा है वो इस कॉर्ड को बाइसेक्ट नहीं करेगा बाय थ्योरम, खत्म, कोई डाउट? मान लो थ्योरम याद नहीं है तो थ्योरम को ही प्रूफ कर दो, लो ओ ए ज्वाइन करो, ओ बी ज्वाइन करो, O A equal to O C radius, एक 90 डिग्री, एक कॉमन साइड, तो बाय आर एच एस ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, hence A P equal to P B. पर क्या तुम इतना लंबा करना चाहेगा दो मार्क के लिए?
नहीं।
तुम थ्योरम को प्रूफ कर रहा रादर देन यूज करो, कहानी एक ही है, ठीक है, डन।
डन।
लिखना तो वही लिखता है, let A B be the chord of the larger circle and tangent to the smaller circle, कोई डाउट? वही लिखिएगा, लिखो let
नहीं।
पेज चेंज नहीं हुआ।
A B be the, ऐसे बोल दिया करो रे, chord of larger circle, bracket में हम सी वन नाम दे देता है, यानी कि C one C two, A B P O and tangent to the smaller circle C2 at point of contact P, कोई प्रॉब्लम?
with common centre O. तो लैंग्वेज कुछ खास नहीं है, जो तुम बोल रहे हो वही लिखना है। डन, चेक कर लो। Let AB be the chord of the larger circle, bracket में C1, and tangent to the smaller circle, bracket में C2, at point of contact P with common center O. कोई डाउट? टू प्रूफ क्या, अच्छा ये लिख दें OP is joint, पहले कंस्ट्रक्शन लिख दें ताकि कंस्ट्रक्शन ना लिखना पड़े, सीधा OP is joint लिख देता है। तो OP को हम ज्वाइन कर दिया। क्या प्रूफ करना है? To proof AP equal to PB। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? प्रूफ। अब हम थोड़ा अलग तरीका से लिख के दिखाता है। हम ऊपर में क्या था, पहले we know और थ्योरम लिखा था, यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख देते हैं ऐसे, ये ज़्यादा बेहतर पसंद है हमको। Clearly OP perpendicular to AB, हाँ या ना? क्या है OP perpendicular to AB? Bracket में क्या लिखेगा? Radius of circle is perpendicular to the tangent, कोई डाउट? To each tangent, हम ब्रैकेट में लिख दिया, खत्म। Rather than writing we know, हम ऐसे लिख दिया, तब क्लियरली वर्ड यूज करेगा, clearly OP perpendicular to AB, और हम ब्रैकेट में लिख दिया, कोई डाउट? डन।
हाँ।
उसके बाद क्या लिखेगा, अब, अब we know वाला पार्ट लिखते हैं, we know perpendicular from the centre to the chord always bisect the chord, हाँ है ना? सो लिखो here AB is the chord to the larger circle, so therefore, अच्छा, अब since perpendicular, we know लिखता है, we know, we know perpendicular from the center to the chord, तुम चाहे तो कॉन्ग्रुएंट भी दिखा सकता था, पर हम ये बेहतर, from the center to the chord always bisects the chord, So therefore A P equal to P B, खत्म। चेक करो, समझाना क्या किया, किसी को डाउट, किसी को कुछ भी डाउट? ओके,
हाँ।
आज एक काम करता है, एग्जाम्पल टू थ्री बाद में करवाएगा, टेन पॉइंट टू का फटाफट ये एक्सरसाइज करवा देता है। देखो हाँ, मैं तीन एमसीक्यू है तो एमसीक्यू फॉर्मेट में रखता, डिटेल नहीं लिखेगा, डायरेक्टली वन का सी टू का सी लिख देना, ठीक है, चलेगा। क्या बोला देखो, हम डायग्राम बना देता है। फ्रॉम द पॉइंट क्यू, ये रहा पॉइंट क्यू, सॉरी क्यू यहाँ पे नहीं, sorry Q, uh, from the point Q the length of the tangent to a circle is 24 centimetre.
आपका ग्रुप नहीं दिख रहा।
Q 24 दिया हुआ है और क्वेश्चन में ये नहीं बोला है Q is the point of contact, so Q बाहर आ गया। अब तो distance of Q from the centre यानी कि ओ से distance of Q is 25, find the radius of the circle. Suppose इसको हम नाम देते हैं पी। तो अगर तुमको पाइथागोरस ट्रिपलेट याद है तो 25 24 7 होता है, हाँ या ना होता है, तो 7 सेंटीमीटर।
हाँ।
और पाइथागोरस थ्योरम क्यों यूज करा, क्योंकि 90 डिग्री होता है। डन, ठीक है ना। नंबर टू देखो, क्या ऑब्वियस बात है, क्या एंगल पी 90 डिग्री है, है ना?
हाँ।
क्या एंगल क्यू 90 है?
हाँ।
तो 90 प्लस 90 180 चला गया, क्यों? टोटल 360 होता है। अगर 180 इधर चला गया तो ये दो का सम कितना बचा, 180 है ना?
हाँ।
तो अगर ये 110 है तो ये कितना होगा, 70 नहीं होगा?
सेवेंटी।
तो याद रखना ये चीज़ हमेशा, एक्सटर्नल पॉइंट में ये दो का सम 180 ही होता है, एमसीक्यू पर्पस में याद रखना। लिखने का तरीका में तो आगे मिल जाएगा, तो ये सब एमसीक्यू में आता है तो डायरेक्ट सोचना है तुमको, बेकार का प्रूफ करके टाइम वेस्ट नहीं करना है। तो जब डायग्राम ऐसा बनता है एक्सटर्नल पॉइंट का रिलेटेड, तो हमेशा रखना ये और इसका सम 180 डिग्री होता है, ऑब्वियसली ये सेंटर है। डन, कोई डाउट? नंबर थ्री में जाए फटाफट।
ठीक है ना?
हाँ।
नंबर थ्री देखो क्या बोला, P A and P B are two tangents from a point P. ये लो circle P, P A P B with centre O. और क्या बोला, P O A is, P O A निकालना है, इंक्लाइंड टू ईच अदर, मतलब टेंजेंट एक दूसरे पे इंक्लाइंड है, मतलब टेंजेंट का बीच का एंगल क्या है, 80। ओके, हमको निकालना है पी ओ ए, मतलब कौन सा एंगल निकालना है, ये वाला, हाँ या ना, कोई डाउट? अब ये देखो, अगर ये 80 है तो ये टोटल कितना है, 100 होगा।
हाँ।
और अभी भी एक थ्योरम में हम बताया था, थ्योरम का कोरोलरी में, क्या ये दो एंगल और ये दो एंगल इक्वल नहीं होता है?
होता है।
तो अगर टोटल 100 है तो ईच क्या हो गया, 50-50 नहीं होगा?
हाँ।
लो, कोई डाउट? इससे रिलेटेड एमसीक्यू बहुत आता है एग्जाम में, याद रखना, छोटा छोटा एमसीक्यू दे देगा। तो मैं ऐसे भी कर सकता अगर ये 80 है तो ये 40 हो जाएगा आधा, सिंस ये 90 है तो बाय एंगल सम प्रॉपर्टी ये 50 निकल जाएगा, पर ये थोड़ा लंबा पड़ता, ठीक है ना। तो तुम देखो कैसे बेसिक छोटा छोटा चीज यूज हो गया जो हम बताया, जो वो ओपी बाइसेक्ट करता है एक्सटर्नल पॉइंट को भी और सेंटर को भी, तो ये याद रखना, एमसीक्यू में डायरेक्टली यूज कर सकेगा तुम। डन, कोई डाउट?
नहीं।
तो एक सर्कल में ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे को मतलब आधा आधा में बाइसेक्ट होता है, length of the tangent equal है ही, खत्म, हम लोग डायरेक्टली यूज कर सकेगा। डन,
डन।
तो आज इतना ही रखता है, हम कोशिश करेगा नेक्स्ट क्लास यानी कि कल सोशल का क्लास में कल करना ही है मैथ्स, तो कल और फ्राइडे, कल हम most of the question cover करने का कोशिश करेगा, अदरवाइज फ्राइडे को चलो फ्राइडे छुट्टी दे देता है तुम लोग को, जाओ दुर्गा पूजा एंजॉय करो, ठीक है।
कल सुबह हुआ ना शाम को?
हम ग्रुप में मैसेज करता देखता है, पर सुबह मेरा प्रॉब्लम हो जाएगा, मेरा क्लास है, डिपार्टमेंट जाना पड़ेगा हमको। तुम लोग पूजा कितना बजे देखने जाएगा?
पता नहीं अभी क्या बोलते हैं फिर वो लोग।
3 से 4, 4 से 5 कर लेता ना, कोई प्रॉब्लम?
ना।